नमस्कार दोस्तों, मैं राहुल एक बार फिर से आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूं हमारे चैनल पर। दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि कैसे मूषक राज बने श्री ganesh जी की सवारी, मतलब वाहन। पर इससे पहले दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारा चैनल SUBSCRIBE नहीं किया हुआ है तो पहले कर लीजिए दोस्तों, क्योंकि यह बिल्कुल निःशुल्क, बिल्कुल फ्री है। और सबसे अहम बात कि यह वीडियो शेयर करना ना भूलें, अपने इष्ट मित्रों को यह वीडियो ज़रूर शेयर करें, क्योंकि ऐसी जानकारी हर हिंदू व्यक्ति को होनी चाहिए। तो दोस्तों, आइए जानते हैं इस रोचक कथा के बारे में। दोस्तों, मूषक शब्द संस्कृत के मूस से बना हुआ है, जिसका अर्थ है लूटना या चुराना। सांकेतिक रूप से मनुष्य का दिमाग मूषक यानी चुराने वाले या चूहे जैसा ही होता है या स्वार्थ भाव से घिरा होता है। ganesh जी का चूहे पर बैठना इस बात का संकेत है कि उन्होंने अपने स्वार्थ पर विजय पाई है और जन कल्याण के भाव को अपने भीतर जागृत किया है। वैज्ञानिक मानते हैं कि मनुष्य और चूहे के मस्तिष्क का आकार प्रकार एक समान होता है। चूहे का किसी न किसी रूप में मनुष्य से कोई संबंध जरूर है, जिस तरह हाथी और चूहे का गहरा संबंध है। दोस्तों, शिवपुत्र ganesh जी का वाहन है मूषक। हालांकि ganesh पुराण के अनुसार हर युग में ganesh जी का वाहन बदलता रहता है। जैसे सतयुग में ganesh जी का वाहन सिंह है, वहीं त्रेता युग में ganesh जी का वाहन मयूर है और द्वापर युग में उनका वाहन मूषक है और वर्तमान यानी कलयुग में उनका वाहन घोड़ा है। मूषक को भगवान श्री ganesh द्वारा अपने वाहन बनाने के संबंध में कई कथाएं प्रचलन में हैं, जिनमें से एक कथा ganesh पुराण के अनुसार है। दोस्तों, ganesh पुराण की एक कथा के अनुसार ganesh जी का वाहन चूहा पूर्व जन्म में एक गंधर्व था, जिसका नाम क्रोंच था। एक बार देवराज इंद्र की सभा में गलती से क्रोंच का पैर मुनि वामदेव के ऊपर पड़ गया। दोस्तों, मुनि वामदेव को लगा कि क्रोंच ने यह शरारत की है, इसलिए उन्होंने गुस्से में क्रोंच को चूहा बनने का श्राप दे दिया। दोस्तों, इस श्राप के चलते वह चूहा बन गया, लेकिन वह इतना विशालकाय था कि वह झाड़ पेड़ आदि जो भी उसके रास्ते में आता वह उसे नष्ट कर देता था। एक बार वह उत्पात मचाता हुआ महर्षि पराशर के आश्रम में जा पहुंचा।
दोस्तों, महर्षि पराशर के आश्रम में पहुंचकर वह बलवान मूषक उत्पात मचाने लगा, जिससे परेशान होकर महर्षि ने भगवान श्री गणेश की स्तुति की और गणेश जी महर्षि की भक्ति से प्रसन्न हुए और उत्पाती मूषक को पकड़ने के लिए अपना पास फेंका। दोस्तों, पास मूषक का पीछा करता हुआ पाताल लोक तक जा पहुंचा और उसे बांधकर गणेश जी के सामने ले आया। दोस्तों, गणेश जी को सामने देखकर मूषक उनकी स्तुति करने लगा। तब गणेश जी ने कहा कि तुमने महर्षि पराशर को बहुत परेशान किया है, लेकिन अब तुम मेरी शरण में हो, इसलिए जो चाहे वरदान मांग लो। दोस्तों, गणेश जी के ऐसे वचन सुनते ही मूषक अहंकारवश खुद ही गणेश जी से कहने लगा कि आपसे हम मुझे कुछ नहीं चाहिए, अगर आपको मुझसे कुछ चाहिए तो आप मांग लीजिए। दोस्तों, भगवान गणेश जी मुस्कुराए और मूषक से कहा कि अच्छा तो ठीक है, अब तुम मेरा वाहन बन जाओ। दोस्तों, मूषक यह सुनकर हस्तप्रभ रह गया। अपने अभिमान के कारण मूषक गणेश जी का वाहन तो बन गया, लेकिन जैसे ही गणेश जी मूषक पर विराजमान हुए, गणेश जी के भार से वह दबने लगा। मूषक ने गणेश जी से कहा कि हे प्रभु, मैं आपके वजन से दबा जा रहा हूँ। दोस्तों, मूषक की विनती सुनकर गणेश जी ने अपना भार कम कर लिया। इसके बाद से मूषक गणेश जी का वाहन बनकर उनकी सेवा करने लगा। दोस्तों, एक दूसरी कथा के अनुसार गजमुखासुर नामक एक असुर से गजानन का युद्ध हुआ। गजमुखासुर को यह वरदान प्राप्त था कि वह किसी अस्त्र या शस्त्र से नहीं मर सकता। तब गणेश जी ने उसे अपने दांत से मारने का प्रयास किया, जिससे वह बहुत घबरा गया और मूषक बनकर इधर-उधर भागने लगा। दोस्तों, गणेश जी ने मूषक बने गजमुखासुर को अपने पास में बांध लिया। गजमुखासुर गणेश जी से क्षमा मांगने लगा और प्रार्थना करने लगा। तब गणेश जी ने गजमुखासुर को अपना वाहन बनाकर उसे जीवन दान दिया। दोस्तों, अगर आपको ये रोचक तथ्य, ये कथा अच्छी लगी है तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। इसी के साथ मैं राहुल आपसे विदा लेता हूँ। नमस्कार, शुभ रात्रि।